Hi students, today I am going to teach you potential energy of a system of two charges in an external field. मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि Potential Energy अगर आपको फाइंड आउट करनी है सिस्टम की, कि जिसमें दो या फिर तीन या फिर चार चार्ज है, तो उसके लिए फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि अगर दो चार्ज है तो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा K Q one Q two divide by R one two. अगर तीन चार्ज है तो one two one three two three के हिसाब से फॉर्मूला मैंने बताया था K Q one Q two divide by R one two, then plus K Q one Q three divide by R one three plus K Q two Q three divide by R two three. लेकिन उसमें हमने जो पूरा थ्योरी पढ़ा था उसमें स्टार्टिंग में क्या था कि इनिशियली जो सिस्टम थी उसमें कोई चार्ज नहीं था, ना उसमें कोई एक्सटर्नल फील्ड था। तो हमने उसके ज़रिए पहले Q1 चार्ज अंदर लाए थे, उसके बाद Q2 लाए थे और वो पूरा थियरी देखा था, वो आप देख सकते हो मेरे जो वीडियो बनाया था उसमें। लेकिन आज जो हम पढ़ेंगे उसमें क्या है कि सिस्टम है उसमें एक्सटर्नल फील्ड है और उसके अंदर अगर चार्ज को लाना है तो उसके लिए कितना वर्क करना पड़े और उसके हिसाब से Potential Energy कितनी होगी उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो स्टार्टिंग करते हैं पहले ये फिगर से। यहाँ पर मैंने जो लाइन बनाई है, एक्चुअली ये जो लाइन है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, एक्सटर्नल फील्ड है, क्लियर। और ये Q1 और Q2 जो चार्ज है वो बाहर है। अब पहले हमें क्या करना है, Q1 को अंदर लाना पड़ेगा, फिर से क्या करना है, Q2 को अंदर लाना पड़ेगा। तो टोटल जो वर्क मिलेगा that is the potential energy of this system, clear. तो उसके लिए पहले हम क्या करेंगे, Q1 को यहाँ पर लाएंगे कोई पॉइंट पर। अब मान लो कि यहाँ पर मैंने पॉइंट P ड्रॉ किया गया है, तो पॉइंट P पर मुझे Q1 को लाना है। अब होगा क्या कि यहाँ पर ऑलरेडी फील्ड है, electric field प्रेजेंट है सिस्टम में, तो उस electric field की वजह से ये P पॉइंट पर क्या होगा, पोटेंशियल होगा। तो पोटेंशियल मान लो कि V1 है सपोज, तो V1 पोटेंशियल है, तो अब पोटेंशियल यहाँ पर है और Q1 को यहाँ पर ले आना है, तो उसके लिए वर्क कितना करना पड़े, Q1 into V one, क्योंकि वर्क का फॉर्मूला क्या है, W is equal to Q V. तो अगर यहाँ पर पोटेंशियल V1 है सपोज और Q1 को उस पोटेंशियल तक ले जाना है तो उसके लिए वर्क कितना करना पड़ेगा, W is equal to Q one into V one, clear. तो अब मान लो कि ये जो Q1 है वो यहाँ पर आ गया P पर, ये Q1 जो है वो कहाँ पर आ गया P पर, तो उसके लिए वर्क कितना करना पड़ेगा हमें, तो to calculate the work done in bringing the charge Q1 from infinity to R1, that means point P पर, तो work done in this step is Q1 V R one, मतलब R1 position पर जितना भी पोटेंशियल है वो, in short Q1 into V. Clear. अब मान लो कि ये Q1 जो है वो P पर आ गया। अब दूसरा जो चार्ज था Q2 उसको मुझे लाना था ये Q पर। क्लियर। तो Q2 ला दिया मैंने यहाँ पर, तो उसके लिए कितना वर्क करना पड़े, तो next we consider the work done in bringing Q2 to R2, मतलब ये जो यहाँ पर उसको Q2 को लाना है तो उसके लिए कितना वर्क करना पड़ेगा। तो अब समझो खास, अब Q2 बाहर था उसको अंदर लाने के लिए हमें दो वर्क, दो के सामने वर्क करना पड़ेगा। किस किस के, क्योंकि अब ये Q1 जो है वो अगर आ चुका है सिस्टम में तो Q1 की वजह से यहाँ पर पोटेंशियल क्रिएट होगा, एज वेल एज ये electric field है सिस्टम में उसकी वजह से यहाँ पर पोटेंशियल क्रिएट होगा। तो there are two potentials at this point. तो हमें क्या करना पड़े, इसकी वजह से यहाँ पर जो पोटेंशियल मिलता है वो फाइंड आउट करना पड़े, इसकी वजह से electric field की वजह से यहाँ पर जो पोटेंशियल मिलता है वो फाइंड आउट करना पड़े। वो दोनों का पोटेंशियल मिलाकर टोटल पोटेंशियल जो मिलता है उसको हमें Q2 को साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हो जाएगा वर्क। क्लियर। तो पहले क्या करते हैं हम, मान लो कि जो electric field का जो पोटेंशियल है यहाँ पर, अ, Q पर वो मिलता है सपोज V2, तो V2 के हिसाब से जो वर्क मिलेगा वो कितना होगा, V2 into Q2, that means work done on Q2 against the external field is equal to Q2 into V2, या फिर VR2 बोल सकते हो, नो प्रॉब्लम। अब हमें ये जो Q1 है उसकी वजह से यहाँ पर जो पोटेंशियल मिलेगा उसका फॉर्मूला क्या होगा, K Q by R. Clear. तो उसकी वजह से यहाँ पर जो पोटेंशियल का फॉर्मूला मिलेगा वो K Q by R one होगा, और उसकी वजह से जो वर्क मिलेगा वो कितना हो जाएगा Q two into whatever potential है वो, तो क्या हो जाएगा K Q one Q two divide by R one two. यहाँ पर आप फोर पाई एप्सिलॉन जीरो भी लिख सकते हो के की जगह, तो K Q one Q two divide by R one two या फिर one upon Q one Q two divide by four pi epsilon naught R one two. अब समझो पहले Q1 को लाने के लिए कितना वर्क करना पड़ा, Q1 into V one. Clear. अब Q2 को लाने के लिए कितना वर्क करना पड़ा, एक तो Q2 V R two और दूसरा कितना करना पड़ा K Q one Q two divide by R one two.
तो अब टोटल Q1 Q2 को सिस्टम में लाने के लिए टोटल कितना वर्क करना पड़ा उसकी बात करें तो पहले देखो work done in bringing Q2 to R2 कितना हुआ total Q2 V R two plus K Q one Q two divide by R one two या फिर one upon four pi epsilon naught Q one Q two divide by R one two. अब टोटल Potential energy कितना हुआ, तो जो भी आपको जो वर्क मिला तीनों तीन का मिलाकर Q1 को लाने के लिए एंड Q2 को लाने के लिए तीनों तीन मतलब डब्ल्यू टू डब्ल्यू थ्री जो भी मिला वो, वो सभी का एडिशन करते हैं तो हमें मिल जाएगा टोटल Potential energy. तो अब यहाँ पर जो वर्क मिलेगा वही हमें क्या देगा, Potential energy का वैल्यू। तो ये क्या है, पहला जो वर्क जब Q1 लाए थे अंदर सिस्टम में तो Q1 V1 या फिर Q1 VR1, जब Q2 को लाया तो दो प्रकार का वर्क हुआ, एक तो एक्सटर्नल फील्ड की वजह से जो वर्क हुआ वो Q2 VR2, और जो अंदर पोटेंशियल, अ, चार्ज था उसकी वजह से जो पोटेंशियल मिलता था उसकी वजह से जो वर्क हुआ वो K Q one Q two divide by R one two या फिर Q one Q two divide by four pi epsilon naught R one two. तो ये हो गया आपका Potential energy का formula when ever external field, मतलब उसमें ऑलरेडी electric field है सिस्टम में, और अगर आपको बाहर से कोई चार्ज लाना है तो उसके लिए कितना वर्क करना पड़े उसे को हम बोलेंगे Potential energy. मैं थोड़ा बहुत डिफरेंस बता दूँ आप लोगों को उसमें और इसमें। उसमें क्या था कि मान लो कि दो सिस्टम के चार्ज था, अरे दो चार्ज का सिस्टम था, तो उसमें क्या करते थे, फॉर्मूला क्या था, U is equal to K Q one Q two divide by R one two, simple सा फॉर्मूला। लेकिन अब यहाँ पर क्या हुआ, सिस्टम में दो ही चार्ज है लेकिन सिस्टम में पहले से एक्सटर्नल फील्ड था, तो हमें क्या करना पड़े, ये ऐड करना पड़े, ये जो दो है Q one V one plus Q two V two जो है वो ऐड करना पड़े। अगर मान लो कि तीन चार्ज है, सपोज सिस्टम में तीन चार्ज है और एक्सटर्नल फील्ड है, तो फॉर्मूला क्या बनेगा समझना पूरा। ये जो है उसमें हम एक ऐड कर देंगे, कैसे, Q one V one plus Q two V two plus Q three V three, ये तो समझ में आ गया पूरा। अगर तीन है तो तीन आएगा, चार है तो चार आएगा, पाँच है तो पाँच आएगा, क्लियर। अगर मान लो कि तीन है सपोज, तो Q one V one plus Q two V two plus Q three V three, इतना समझ में आ गया। अब पीछे का जो टर्म है वो क्या करेंगे हम, जब विदाउट एक्सटर्नल फील्ड था मतलब नॉर्मल Potential energy का फॉर्मूला था, वो हम पीछे ऐड कर देंगे। अगर तीन है तो क्या करेंगे, one two one three two three, that means K Q one Q two divide by R one two plus K Q one Q three divide by R one three plus K Q two Q three divide by R two three, वो तीन ऐड कर दिया। आगे तो क्या होगा, Q one V one plus Q two V two plus Q three V three plus K Q one Q two divide by R one two plus K Q one Q three divide by R one three plus K Q Q two Q three divide by R two three. तो ये हो जाएगा फॉर्मूला जब अगर तीन चार्ज के सिस्टम है तब। समझ में आ गया पूरा। तो इसी कॉन्सेप्ट पर इसके भी अगर न्यूमेरिकल आए तो आपको आना चाहिए, थोड़ा ही डिफरेंस है, बाकी आपको ये दोनों ऐड करना है because of external electric field. Clear.